एक तो दिमाग में कुछ नहीं जा रहा है, ये कंडीशन कब अराइज होती है? एग्जाम प्रेशर आ रहा है, एग्जाम बिल्कुल नजदीक आए जा रहे हैं, क्या करें? एग्जाम प्रेशर जो है वो जबरदस्ती लेने वाली चीज है। जितना आपके पास, जितना पॉसिबल है आपसे मैक्सिमम रिवाइज करो। हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर आशीष और आपके एग्जाम जो हैं वो बिल्कुल नज़दीक हैं। सोचा थोड़ी बात कर ली जाए आपसे। तो आपके एग्जाम जो है वो बिल्कुल आपके दरवाजे पे खड़े हुए हैं। अब आपके मन में बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं और सिलेबस जो है ऑलमोस्ट कवर हो गया है, तो कुछ चीज़ें जो है वो माइंड में आती रहती हैं, कुछ प्रेशर्स जो हैं वो आते हैं बच्चों के दिमाग में, और एग्जाम जैसे न जैसे नज़दीक आते हैं कुछ ना कुछ प्रेशर जो है वो आता है अपने आप। तो उसके लिए क्या क्या जो चीज़ें आती हैं, देखो सबसे पहले एक तो दिमाग में कुछ नहीं जा रहा है, ये कंडीशन कब अराइज होती है? ये कंडीशन तब अराइज होती है जब आप बिना मन से पढ़ रहे होते हैं, जब आपका ध्यान कहीं और जा रहा है, तब ये कंडीशन अराइज आती है कि ये दिमाग में कुछ जा क्यों ना है, क्यों नहीं रहा है। उसके लिए जो सबसे मेन रेस, जो मेन कंडीशन इसके लिए रेस्पॉन्सिबल है वो यही है कि आप बिना मन से पढ़ाई कर रहे हो और बल्क में पढ़ाई किए जा रहे हो। आपको थोड़े से रेस्ट की जरूरत है, थोड़े से आपको रेस्ट की जरूरत है। आप रेस्ट करो, थोड़ा सा एक ब्रेक लो, छोटा सा ब्रेक का मतलब ये नहीं है वैकेंस वैकेशन पे चले गए, एक छोटा सा ब्रेक लो। जब आपके ये दिमाग में आ रहा है कि दिमाग में कुछ नहीं जा रहा है, एक छोटा सा ब्रेक लो, जो भी आपको अच्छा लगता है वो करो, अच्छे अच्छे सॉन्ग सुनो, आप एक दो सॉन्ग सुनो और मूड को थोड़ा फ्रेश करो और दोबारा से बैठो, दोबारा से बैठो, उसके बाद एक नई शुरुआत करो। एग्जाम प्रेशर आ रहा है, एग्जाम बिल्कुल नजदीक आए जा रहे हैं, क्या करें? एग्जाम प्रेशर जो है वो जबरदस्ती लेने वाली चीज है। एग्जाम प्रेशर जो है वो जबरदस्ती लेने वाली चीज है। एग्जाम प्रेशर अगर आप लोगे तो रहेगा, नहीं लोगे तो नहीं रहेगा, सिंपल सी बात है। एग्जाम प्रेशर किस लिए लेना है? आपने सिलेक्शन लेना है, प्रेशर नहीं लेना है। आपने सिलेक्शन लेना है, प्रेशर नहीं लेना है। तो अगर आप इसको ले रहे हो, ये मिलता कहाँ है? खुद से ही मिलता है, कोई देख के नहीं चाहता इसको। अगर आप लोगे तो ये आएगा, आप नहीं लोगे तो ये नहीं रहेगा। आपने सिंपली दिमाग को बिल्कुल फ्रेश करके, दिमाग को बिल्कुल फ्री ऑफ वरीज करके आपको पढ़ते रहना है। ये प्रेशर बिना फालतू का प्रेशर है, इसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन बच्चों में ये फिर भी आता है, स्टूडेंट्स में ये बेवजह है। तीसरी बात, सिलेबस का प्रेशर।
सिलेबस का अगर प्रेशर है कि ये टॉपिक रह गया, जैसे कि कुछ ये होता कि ये टॉपिक रह गया या सिलेबस के बारे में जो भी आता है कि ये पार्ट मुझे कम आता है, उस चीज का प्रेशर भी नहीं लेना है। आपने सिंपली क्या करना है, सिलेबस का अगर प्रेशर आ रहा है तो आपने जितना पढ़ा है, मान लो अगर आपने पढ़ा है कुछ, लेट्स सपोज कि टेन यूनिट्स है, टेन यूनिट्स हैं और आपने पढ़ी है सिक्स यूनिट्स, आपने पढ़ी है सिक्स यूनिट, वो भी ढंग से नहीं पढ़ी है, तो आपको एक दो यूनिट जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम निकाल के एक्स्ट्रा करनी पड़ेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ टाइम में वो आपको सारी चीजें करनी पड़ेंगी। लेकिन आपको ये लग रहा है कि आपने आठ यूनिट कवर कर ली है, आपने उनका एक दो बार रिवीजन भी कर लिया, दो यूनिट बच गई है, अब आप ये सोच रहे हो कि मेरी दो यूनिट रह गई है, अब मैं क्या करूं? तो आपने अब कुछ नहीं करना है कि नई चीजें कुछ भी आपने स्टार्ट नहीं करनी है। अब इस टाइम पे आपने नई चीज कुछ भी स्टार्ट नहीं करनी है। जो आपने किया है, जो आपने पढ़ा है, केवल आप उसी के ही मैक्सिमम रिवीजन करते रहें और उसको ही पढ़ते रहें, उसके ही क्वेश्चन एनालिसिस आप करते रहें। तो टॉपिक जो रह गया ये भी कोई ये प्रेशर नहीं है। प्रेशर जो है वो ये भी आता है कि अब थोड़ा सा हमने कम पढ़ा है तो अब क्या हुआ, अब भी कुछ नहीं हुआ, आपके पास पंद्रह दिन अभी भी पड़े हुए हैं, आप जो चाहे वो कर सकते हो। जरूरत है आपको एक न्यू स्ट्रेटजी की, एक बेहतर स्ट्रेटजी की। आपका जो टाइम है, आपका दिन चौबीस घंटे का रहता है, आप कोशिश करो जो आपका पढ़ने का टाइम है, जैसे मान लो आप दिन चौबीस घंटे का है उसको तीस घंटे का बना दो। इसका मतलब ये है कि जो टॉपिक आप एक घंटे में पढ़ रहे हो उसको खत्म करो, कोशिश करो कि वो चालीस मिनट में खत्म हो जाए। एक घंटे का टॉपिक चालीस मिनट में खत्म कैसे करोगे? बिल्कुल फ्रेश माइंड से बैठ के उस टॉपिक को करो, बिना किसी वरी के, वो सारी चीजें हो जाएंगी। न्यू स्ट्रेटेजी बनाओ। न्यू स्ट्रेटेजी ये किसके लिए है? ये उसके लिए है जिसको बहुत ज्यादा एग्जाम का प्रेशर है, जिसका जिसके टॉपिक्स रह गए हैं, उसके लिए। आप मान के चलो आपने पांच यूनिट की है, मैं दस का एग्जांपल लेके चल रहा हूं, आपने पांच यूनिट की है तो आप विद इन टू और थ्री डेज के अंदर अपनी दो यूनिट और कर लो, सेवन कर लो, लेकिन उनको फिर अच्छे से करो, उनका रिवीजन भी प्रॉपर चलते रहना चाहिए। लेकिन जो जिस स्टूडेंट्स का चल रहा है वो नई स्ट्रेटेजी की तरफ ना जाएं, जैसे आप चल रहे हो स्मूथली वैसे ही चलते रहें, जैसे आप स्मूथली चल रहे हैं वैसे ही चलते रहें। और इस बात का जो कंक्लूजन आता है वो मैंने यहाँ मेंशन किया है कि सबसे पहले एग्जाम का प्रेशर जो है वो कोई प्रेशर नहीं रहता है, वो बिना बात के जबरदस्ती लेने वाली चीज रहती है। तो एग्जाम का प्रेशर ना लें। सबसे मेन बात तो ये है कि आपकी बॉडी और आपका माइंड फ्रेश रहना चाहिए। पॉजिटिव माइंड और फ्री माइंड के साथ आप पढ़ाई शुरू करें। अब आप ये सोचते हो कि आपके पास हाफ मंथ है, हाफ मंथ इज सफिशिएंट. आप जो जितना पढ़ते हैं और मैक्सिमम रिवाइज करो, आप जितना आपके पास जितना पॉसिबल है आपसे मैक्सिमम रिवाइज करो। अगर किसी टॉपिक को आप स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हो, किसी यूनिट को स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हो, या आपने जो पढ़ा है उसको स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हो, रिवीजन इज द मस्ट. सबसे बड़ी चीज है रिवीजन, सबसे बड़ी चीज है किसी भी एग्जाम के लिए रिवीजन जो है वो सबसे बड़ी चीज है। रिवीजन, जिस स्टूडेंट ने मैक्सिमम रिवीजन किया है उसको कुछ जो ऑप्शंस है उसमें कुछ ब्लरीनेस नहीं आएगी, उसको ऑप्शंस धुंधले दिखाई नहीं देंगे। जिसने ज्यादा रिवीजन किया है, मैक्सिमम रिवीजन किया है, उस वो सबसे ज्यादा क्लियर रहेगा कि इस क्वेश्चन के आंसर जो है या इसका ऑप्शन जो है ये यही है, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है। आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको सेलेक्टेड पढ़ना पड़ेगा, आपको सेलेक्टेड पढ़ना पड़ेगा। विकिपीडिया नहीं बनना है आपने, आपने विकिपीडिया नहीं बनना है। विकिपीडिया अगर आपको बनना है तो आप क्या करें, आप पहले अपना सिलेक्शन ले लीजिए, उसके बाद जो मर्जी जितना पढ़ना है आप पढ़ें, पढ़ते रहें। ज्योग्राफी भी पढ़ ले, इंटरेस्ट है तो नो इश्यू, लेकिन पहले आप जिस काम के लिए ये चीज आपने स्टार्ट की है, आप पहले उसका सिलेक्शन के लिए आप सेलेक्टेड ही पढ़ें। पूरी यूनिट है, मान लो कोई कोई भी चैप्टर है, कोई भी यूनिट है, उसको बहुत बड़ी यूनिट होती है। अपना सिलेबस जो है iit jam का जो भी सिलेबस है या जिस भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, उस एग्जाम का जो आपका सिलेबस है, सिलेबस पास में हमेशा आपके रहना चाहिए। सिलेबस में दिए हैं एक यूनिट के पांच टॉपिक्स, यूनिट में है पंद्रह टॉपिक, आप पूरे पंद्रह के पंद्रह पढ़े जा रहे हो, वो भी नहीं करना है। क्वेश्चन एनालिसिस, क्वेश्चन एनालिसिस, आपने आपको ये तो पता चल गया होगा लास्ट टेन ईयर क्वेश्चंस को पढ़ने पे कि एग्जामिनर का माइंडसेट क्या है या एक पर्टिकुलर यूनिट से मैक्सिमम जो क्वेश्चन घूम फिर के आ रहा है वो कहां से आ रहा है। वो कैपेबिलिटी, वो पोटेंशियल आपके अंदर होना चाहिए। आप इस लेवल पे हो कि आप एनालाइज कर सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी जो है, चांसेस जो है वो क्या है।
डोंट स्टार्ट न्यू थिंग, कोई नई चीज स्टार्ट ना करें। जो आपने पढ़ा वो पढ़ा है। न्यू चीज स्टार्ट करने का, न्यू टॉपिक स्टार्ट जो करना है वो किसने करना है, वो उसने करना है जिसकी पाँच यूनिट हुई है या जिसकी यूनिट कम हुई है, उसको स्टार्ट करना है। अब जो मेन चीजें हैं, केवल और केवल आपके लिए रिवीजन बनता है। आपको जितना पॉसिबल हो उतना रिवाइज करना है और जितना पॉसिबल हो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। और क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए बिना नोटबुक और बिना पेन के आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर सकते। आप जब तक क्वेश्चन पेपर के अंदर लिखते नहीं है, उसके अंदर उसको पूरा काला नहीं कर देते, कोई प्रैक्टिस नहीं है। तो इसलिए सबसे जरूरी चीज ये है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस लगातार करते रहिए। जहां से भी आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं, आप अपना सिलेबस और रिवीजन, सिलेबस कंप्लीट हो गया है, अब क्या है, अब रिवीजन करना है आपने, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, तो दो दिन क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, आपको लगता है कि हाँ इस टॉपिक में मेरे को थोड़ा सा और रिवाइज करना है, उसको फिर से रिवाइज कर दीजिए। This should be the strategy. Exam का कोई प्रेशर नहीं है, उसको लेना नहीं है, ना कोई एग्जाम नजदीक आ गए उस बात का प्रेशर है। ये केवल और केवल साइकोलॉजिकली, साइकोलॉजिकल इश्यूज है, हमारी बनाए हुए, हमारे क्रिएट की हुई चीजें हैं ये। ये कोई आपको दे के नहीं जा रहा, आप ले रहे हैं। और ले क्यों रहे हैं? क्योंकि आपने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चूक की हुई है, बीच में आपने कहीं ना कहीं ड्यूरिंग प्रिपरेशन कोई ना कोई चूक की हुई है, इसलिए आपको ये चीजों का सामना करना पड़ रहा है। अगर कोई स्टूडेंट कंसिस्टेंटली चल रहा है, जैसा आपको बताया जा रहा है, लेक्चर्स लिए जा रहे हैं, डीपीपी सोल्व किए जा रहे हैं, क्वेश्चन सोल्व किए जा रहे हैं, साथ में रिवीजन भी चल रहा है, उन स्टूडेंट्स का, उस स्टूडेंट के माइंड में ये क्वेश्चन कभी नहीं आता है और आपके माइंड में भी नहीं आना चाहिए, क्योंकि आपने कंसिस्टेंटली तैयारी की है, प्रैक्टिस किया है, क्वेश्चन सोल्व किए हैं, रिवीजन किया है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये साइकोलॉजिकल चीज़ें हैं, अगर हम चाहेंगे तो हमारे पास आएंगी, नहीं चाहेंगे तो नहीं आएंगी। सबसे ज़रूरी बात यह है कि फ्री माइंड होना चाहिए, पॉजिटिव माइंड होना चाहिए, बिल्कुल फ्रेश माइंड होना चाहिए और बीच में ब्रेक्स भी होने चाहिए। ये नहीं कि आप चार घंटे से पाँच घंटे से लगातार पढ़ रहे, पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो। एक सैचुरेशन लेवल होता है, हर स्टूडेंट का एक सैचुरेशन लेवल होता है। वो सैचुरेशन लेवल अगर पार होता है उसके बाद आप थोड़ा सा ब्रेक लीजिए, तीन घंटे केवल तभी बैठ सकते हैं जब हम मॉक टेस्ट कर रहे हो या पूरा का पूरा कंप्लीट क्वेश्चन पेपर सोल्व कर रहे हो, तब हम तीन घंटे बैठ सकते हैं। अदरवाइज जब हम पढ़ रहे हैं या रिवाइज कर रहे हैं, तीन घंटे ना बैठे, कोशिश करें उसको तोड़ तोड़ के पढ़ें। और जो अपना ब्रेक है उसको बहुत बड़ा ना रखें कि ये ना सोचे कि चलो एक ब्रेक लेते हैं, बीच में मूवी देख लेते हैं तीन घंटे की, उसके बाद एक और ब्रेक लेंगे तीन घंटे की, एक और मूवी देखेंगे। ये ब्रेक नहीं होते हैं ये। इसका मतलब ये है कि आप, आपका जो मेजर काम है वो मूवी देखना है, लेकिन माइनर काम क्या है, मूवी के बीच में आप ब्रेक लेके पढ़ाई कर रहे हैं। इसका मतलब ये हो गया। इसलिए छोटे छोटे ब्रेक रखें, पॉजिटिव माइंड के साथ सिर्फ आपको मेहनत करते रहना है और चीजें जो हैं वो काम आपके आएंगी ही आएंगी। मेरी विशेष आपके लिए ये है कि आप निरंतरता पढ़ते रहें, फ्लो के साथ पढ़ते रहें, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। दूसरी बात, आप अपने माइंड को स्ट्रेस ना दें, अपनी बॉडी को स्ट्रेस ना दें, ना अपने माइंड को स्ट्रेस दें, ना अपनी बॉडी को स्ट्रेस दें। जिसको जो चीज, जिस टाइम जो चीज होनी चाहिए उस टाइम वो चीज करें, बीच में रेस्ट भी लें, पढ़ाई भी करें। और दूसरी सबसे जरूरी बात कि बीच में बीमार ना हो, उस चीज का भी आप ध्यान रखें। Wish you all the very best and thank you.